मनारा जो चाहती थी, मुनावर ने वो चीज़ कर ही दी। मुनावर ने एक बार बोला था, सही टाइम पे मैं वो चीज़ें करता हूँ और वो टाइम मैं डिसाइड करूँगा। और ये मुनावर ने बोला ही नहीं है, मुनावर करके भी दिखाता है। अपनी बातें जो बोलता है वो सच भी करके दिखाता है। Munawar Faruqui ने अपने पूरे मकान के लोगों को इकट्ठा किया, मकान के अंदर डिसाइड किया। Munawar Faruqui ने ये भी बात बोली Ankita को, Ankita जी आपसे प्रॉब्लम है क्योंकि आप सिर्फ रोटी बना रही हो। मनारा और ईशा चाहते हैं और हम सब चाहते हैं कि आप रोटी के अलावा और भी काम करो, because दूसरे लोग भी और भी काम कर रहे हैं। तो जहाँ पर Ankita के ऊपर थोड़ा सा मनारा के सामने थोड़ा गर्म भी हुआ मुनावर, और वहाँ पर Ankita को लॉजिकल बातें जो है मुनावर की सुननी ही पड़ी। इसी दौरान ही मुनावर ने ये बात बोल दिया कि 48 मिनट होते हैं, 48 मिनट में बस खाने के ऊपर ध्यान दिया जाएगा और जो लोग तीस, तीन लोग बचेंगे वो बर्तन, मॉपिंग और स्लैब जो है वो करेंगे। जहाँ पर मनारा ने बोला कि हाँ ठीक है, मैं मॉपिंग, स्लैब और, अ, अ, झाड़ू जो है वो सब कर दूंगी, और जहाँ पर बर्तन जो है वो अभिषेक और समर्थ कर लेंगे, क्योंकि जो तीन लोग हैं, जो भी तीन लोग बनाएंगे वो 48 मिनट में बस बनाने का ही काम करेंगे, कुछ और कुछ काम करने की ज़रूरत नहीं है और दूसरे लोगों को बीच में आने की ज़रूरत नहीं है। तीन लोग ही किचन में रहेंगे, अगर आना भी है तो आओ, पर दूसरा कोई काम करने की ज़रूरत नहीं है। जब वो ख़त्म होगा 48 मिनट, उसके बाद आधे घंटे में पूरा किचन जो है वो क्लीन करना है उन तीन लोगों को। ये सॉर्ट कर दिया मुनावर ने। इसी बीच में जो है अभी मकान भी साफ़ करना है, बाहर की म-, बाहर घर की भी ड्यूटीज़ है, तो उसको लेके थोड़ी सी बहस जो है छिड़ी, जहाँ पर ईशा ने बोला कि मैं अब इस बार जो है नहीं करूँगी फ्राइडे को घर साफ मकान साफ। जहाँ पर मुनावर ने बोला कि तुम क्यों नहीं करोगी, तुम यहाँ पर क्रेडिट लेके थोड़ी ना चल रही, तुमने पहले गंदा किया फिर तुम उसको साफ़ कर रही हो, पहले भी जो तुमने साफ़ किया है पिछले फ्राइडे, तो अब क्यों नहीं करोगे, क्योंकि अब हम नहीं थे, हमने भी तो, मैंने और मनारा ने वहाँ पर भी सफाई की, यहाँ पर आने के बाद भी हमने झाड़ू मारा है यहाँ पर आके, तो इसका मतलब ये थोड़ी ना होता कि तुम नहीं करोगी। तो फिर भी ईशा अटकी रहती है, तो बोलती है, अ, Ankita इस चीज़ को सॉर्ट करती है और Ankita बोलती है कि ठीक है तू इस हफ्ते मत कर, ठीक है, इस हफ्ते जो है कोई तीन लोग कर लेंगे, फिर उसके बाद अगले हफ्ते कोई तीन लोग कर लेंगे, जहाँ पर पूरे घर की मकान की सफाई, बाथरूम, सब चीज़ें साफ़ करनी होगी। जहाँ पर ये सब चीज़ें सॉर्ट हो चुकी हैं। अभी बहुत ही अच्छा जो है जवाब और बहुत ही तरीके से जो है मुनावर ने समझाया और ड्यूटीज़ जो है बांटी है, खुद भी दूसरों के भी ओपिनियन जो है वो सुने हैं। तो मनारा को एक जवाब भी मिल चुका है कि सही टाइम पे मुनावर स्टैंड लेता है और जब उसको लगेगा कि हाँ मुझे स्टैंड लेना चाहिए, इसके ऊपर बोलना चाहिए, तो मुनावर किसी से डरता नहीं है, चाहे वो Ankita हो, चाहे वो विकी हो, चाहे वो अभिषेक हो, चाहे वो खुद मनारा क्यों ना हो। इसी के साथ मैं लेती हूँ इजाज़त, नमस्कार।